भारत के गणतंत्रता दिवस पर आप सभी को Sikh Chamber of Commerce और मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। आइए इस गणतंत्रता दिवस पर एक बारी फिर हम ये शपथ लें कि हम इस देश को एकता, अखंडता, धर्मनिरपेक्षता की डोर से बांधकर प्रगति के राह पर आगे और बढ़ाएँगे। हमारे इस देश को आज़ादी दिलाने के लिए बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानी, जिसमें मेरे नाना जी भी एक थे, उन्होंने अपनी जान की, अपने ज़िंदगी की कुर्बानियाँ दी हैं। बहुत साल उन्होंने, ऐसे बहुत लोगों ने जेलों में काटे हैं ताकि आप, मैं और भारत के आज के निवासी चैन से आज़ादी में रह सकें और सांस ले सकें। तो आइए उन सभी स्वतंत्रता सेनानी जो कि हर धर्म से बिलोंग करते थे, उन सभी को हम श्रद्धांजलि भी दें, उनका धन्यवाद करें कि आज हमारा भारत आज़ाद है और हम आज़ादी से जी सकते हैं। और हम आने वाले सालों में भारत को एक ऐसा रोल मॉडल बनाएँ सारे विश्व के लिए, जिसे देखकर हमारे पूर्वज गर्व से कह सकें कि उन्होंने जो लड़ाई लड़ी थी वो एक अच्छे कल के लिए लड़ी थी। आज हवा को साफ करने की ज़रूरत है। भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ सर्विसेज, एजुकेशन, इन सारी चीज़ों पर बहुत काम करने की ज़रूरत है। तो आइए इन मुद्दों को हम अपना एकजुट होकर भारत का मुद्दा बनाएँ और आने वाली पीढ़ियों के लिए एक और अच्छा भारत छोड़ के जाएँ। आप सभी का एक बारी फिर गणतंत्रता दिवस पर हार्दिक अभिनंदन और आप सभी को शुभकामनाएँ। जय हिंद, जय भारत।